रंग। वैसे देखा जाए तो हम ये नहीं कह सकते कि हमें ये रंग पसंद नहीं है, हमें ये रंग पसंद नहीं है। अगर आपको कपड़े दिए जाएं तो आप अलग-अलग तरह के रंग, हर रंग को पस-, पहनना पसंद करेंगे। मैं खुद अपनी बात करूं तो मुझे आप जिस रंग का अलग रंग का कपड़ा दिखाएं तो मुझे लगेगा हाँ ये अच्छा है, पहनकर देखना चाहिए। लेकिन बात ये नहीं है, बात है कि वो कौन सा रंग है जो हर रंग के बावजूद आपका मन सबसे ज्यादा वो खींचता है। वो कौन सा रंग है जो सबसे ज्यादा आपको अपनी ओर आकर्षित करता है, वही रंग आपका फेवरेट कह सकते हैं आप उसको, और उसी रंग के से आपके व्यक्तित्व की पहचान जुड़ी हुई है। वो रंग बता दे, बताता है कि आप किस तरह के व्यक्तित्व वाले व्यक्ति हैं। आपके लिए आपने हमेशा देखा होगा कि बहुत से रंग हैं, आप हर रंग को पसंद कर सकते हैं, हर रंग में आपकी थोड़ी दिलचस्पी है, कई रंगों का मिश्रण है उसमें भी आपकी दिलचस्पी है, लेकिन एक विशेष रंग। आज मैं इस कार्यक्रम में दो रंगों के बारे में बताऊंगा। ये दो रंग आपके व्यक्तित्व के बारे में बताएंगे। अगर आपका ये फेवरेट है, आप इसे बहुत ज्यादा अगर पसंद करते हैं। प्रिय दर्शकों, रंग भी पूरी तरह से ग्रह से प्रभावित है, पूरी तरह से। पहला रंग है नीला। अब नीला रंग जब मैंने कहा तो हो सकता है एकदम गहरा नीला किसी सबको पसंद ना आए, उसके भीतर बहुत से रंग बन जाते हैं। हल्का नीला हो सकता है, स्काई ब्लू हो सकता है, अलग-अलग नीले में ही कई तरह के रंग बन जाएंगे। अगर ये आपकी पसंद है तो ये पालक रंग है, पालन करने वाला, आकाश का रंग है नीला, श्री हरि विष्णु का रंग है नीला, ये पालन करता रंग है। इस रंग के लोगों की अगर हम बात करें तो रजोगुणी होते हैं, विलासिता पसंद। इनके जीवन काल को अगर गहराई से देखा जाए तो इन्हें जो भी चाहिए होगा वो सब बेहद शानदार। सामान्य में इन्हें संतुष्टि नहीं मिलती। जिन लोगों को नीला रंग पसंद है वो बेहद वैभवशाली जीवन, उन्हें साधारण चीजें तो चाहिए ही नहीं। इनके लिए जो भी चीजें हो जो सबसे बेहतरीन हो उन्हीं में की तरफ इनका अधिक झुकाव होता है। जाहिर सी बात है ये नीला रंग सबको अपने भीतर समा लेने वाला है।
स्वाभिमानी किस्म के होते हैं, सबके साथ घुल मिल भी जाते हैं और सबको अपने अंदर ऐसा इनका व्यक्तित्व होता है कि सबको अपना मित्र बना लेते हैं। इस रंग को पसंद करने वालों के मित-, वाले लोगों के मित्रों की संख्या भी बहुत ज्यादा होती है। निसंदेह अपने जीवन में ये सफल होते हैं और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये लोग भरोसेमंद होते हैं। अब जैसा मैंने कहा ये ग्रहों से पूरी तरह से प्रभावित है, तो सीधी सी बात है नीला रंग अर्थात शनिदेव का रंग, तो कर्तव्य परायण होते हैं, कर्मठ होते हैं और न्यायप्रिय होते हैं, सत्यवक्ता होते हैं, अपने आप से मतलब रखने वाले होते हैं, ज्यादा लाग लपेट वाले नहीं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये विश्वसनीय होते हैं, आप इन पर पूरी तरह से विश्वास कर सकते हैं आंख बंद करके, और इन पर विश्वास करना निसंदेह आपको धोखा नहीं होगा। तो अगर आप नीला रंग पसंद करते हैं तो निसंदेह आपका व्यक्तित्व बड़ा ही बृहत है। आज का दूसरा रंग जो है वो है लाल। अब जरूरी नहीं कि एकदम से खूनी खूनी लाल, लाल से मिलता जुलता लगभग सब इसी में आ जाएगा। अब जैसे उदाहरणार्थ केसरिया, केसरिया असल में देखा जाए तो लाल रंग नहीं है, लेकिन यह समकक्ष है, मूल में लाल है, मूल में चार रंगों में लाल ही रंग है तो उसके समकक्ष है। तो ये सारे रंग अलग से देखा जाए तो केसरिया रंग को पसंद करने वाले के व्यक्तित्व में मामूली कुछ बदलाव आ सकता है, मामूली। मैरून कलर को पसंद करने वाले के व्यक्तित्व में मामूली कुछ बदलाव आ सकता है, गुलाबी को पसंद करने वाले के व्यक्तित्व में मामूली कुछ बदलाव, लेकिन मूल लाल है। इन लोगों को आप भीड़ में अलग से पहचान सकते हैं। सीधी सी बात है, मंगल से प्रभावित है, ऊर्जा का प्रतीक है। तो जिनको लाल पसंद है ऐसे लोगों को आप देखते ही भीड़ में इन्हें पहचाना जा सकता है कि ये लाल पसंद करने वाला व्यक्ति है, इसको लाल रंग पसंद है, इसे गुलाब का फूल मिल जाए तो सबसे ज्यादा इसको पसंद आएगा। जिन चीजों में लाली ज्यादा होगी वही चीज इसको सबसे ज्यादा पसंद आएगा। प्रेम है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। ऊर्जा है तो प्रेम है। आकर्ष, आकर्षित ये दूसरों की ओर भी खूब होंगे और खुद की ओर भी आकर्षित करेंगे। लालिमा रक्त, तो इनके अंदर आकर्षण का गुण बहुत ज्यादा है। इनके पसंद करने वालों की संख्या भी बहुत होती है और ये भी पसंद करते हैं लोगों को बहुत। लेकिन कमियां भी हैं इस रंग पसंद करने वाले लोगों के भीतर। जोश आवश्यकता से अधिक होती है, उत्साह आवश्यकता से अधिक होती है, क्रोध आवश्यकता से अधिक होती है। फलस्वरूप ये थोड़े जिद्दी भी होते हैं, लेकिन अब इनका यही स्वभाव है, गुस्सैल स्वभाव। जो भी काम हाथ में लेते हैं पूरे जोशो खरोश से, जिस काम को ये करते हैं उसी काम में आनंद लेते हैं। जीवन को पूरे उत्साह, इनके जीवन में सबसे ज्यादा जो चीज देखने को मिलता है वो है उत्साह। लाल रंग पसंद करने वाले लोगों में एक चीज खूब मिलेगा, उत्साह। ये जीवन के हर क्षण को उत्साह के साथ जीते हैं। ये किसी से युद्ध भी करेंगे तो उसी उत्साह से, प्यार भी करेंगे तो उसी उत्साह से। इसीलिए कई बार प्रेम और युद्ध दोनों में भेद इनके लिए नहीं रह जाता। इनके स्वभाव में ही जल्दबाजी है। गिने चुने लोगों से इनकी मित्रता हो पाती है, लेकिन ये बेहद महत्वपूर्ण लोगों को बहुत ज्यादा इनके मित्र नहीं हो पाते। लेकिन जो इनके मित्र होते हैं वो इनके जिंदगी में मायने रखते हैं और उनके लिए भी ये वक्त वक्त पर सदैव सहयोगी रहते हैं, खरे खरे उतरते हैं जरूरत पड़ने पर। हालांकि देखा जाए तो इस रंग पसंद करने वाले लोगों में ऊर्जा की मात्रा बहुत अधिक होती है और चूंकि मंगल के जितने भी स्वभाव आपने मेरे मुंह से सुने होंगे, समझ लीजिए वो सारे गुण लिए हुए होते हैं। तो विश्वसनीय तो होते हैं, लेकिन अपनी धैर्य विहीनता से कई बार खुद का नुकसान भी कर लेते हैं। आगे और भी जो रंग हैं उनकी चर्चा होगी।